नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर हमारे YouTube channel electrical with AK में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि जो हमारा bolt होता है उसके हैड पर कुछ नंबर लिखे होते हैं इस टाइप के 4.6, 4.8, 5.8, 8.8, 9.8, 10.9 और 12.9। तो इन नंबर्स का क्या मतलब होता है, इन नंबर्स को देख के हमें क्या पता चलता है? तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि दो डिजिट यहाँ पर लिखे हुए हैं, एक तो पहला 4 और दूसरा 0.6। तो इनका क्या मतलब है? तो सबसे पहला फर्स्ट डिजिट जो होता है हमारा, फर्स्ट डिजिट हमारा दिखाता है ultimate strength को। ultimate strength, bolt की ultimate strength को ये हमारा फर्स्ट डिजिट दिखाता है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर 8.8 है, किसी bolt पर लिखा हुआ है, तो यहाँ पर जो पहला अक्षर है वो हमारा, दिखा रहा है ultimate strength को। और ये जो डिजिट है ये pressure के 100वें भाग को दिखाता है, यानी दबाव जो इसको दिया जाएगा इस bolt पर, जिस पॉइंट पर ये bolt टूट जाएगा उसके 100वें भाग को ये दिखाता है। तो इसको हम लोग इस तरीके से भी लिख सकते हैं, 8 × 100 equal to 800 mega pascal. Mega pascal इसलिए क्योंकि ये pressure की इकाई है। तो इससे हम ये समझते हैं कि जो ये हमारा bolt है वो 800 मेगा पास्कल के दबाव को सहन कर सकता है, इससे ऊपर जाने पर ये टूट जाएगा। जो हमारा दूसरा डिजिट है, सेकंड डिजिट है, वो हमारा दिखाता है ये 0.8, जो ये हमारा दिखाता है yield strength को। yield strength या यील्ड पॉइंट भी इसको कह सकते हैं, जो कि ये 0.8 है। yield strength क्या होती है? yield strength वो strength होती है जिस पर, जैसे कोई भी धातु है हमारी, उस पर अगर हम लगातार दबाव दे रहे हैं तो एक समय ऐसा आएगा जब उस धातु में फैलाव शुरू होना हो जाएगा। वही पॉइंट हमारा yield strength या यील्ड पॉइंट कहलाता है। ये हमारा मटेरियल का मटेरियल का ग्रेड फैक्टर है। यहाँ पर जो ये 0.8 दिखा रहा है ये हमारा मटेरियल का ग्रेड फैक्टर है। तो हम लोग yield strength को किस तरीके से ज्ञात करेंगे, यहाँ पर अगर हमें इसकी 8.8 का जो हमारा bolt है इसकी yield strength हमको ज्ञात करनी है, तो हम क्या करेंगे कि जो हमारी ultimate strength है, ultimate strength multiply material grade factor, material grade factor, material grade factor. तो यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं कि हमारा 800 ultimate strength है मल्टीप्लाई 0.8, तो ये हमारा निकल कर आता है 640 मेगा पास्कल। तो इस तरीके से हम दोनों चीज़ें ज्ञात कर लेते हैं यहाँ पर, इसकी ultimate strength और yield strength. तो अगर हमें कहीं भी bolt अगर इंडस्ट्री में इस्तेमाल करना होगा तो हम इसकी yield strength और ultimate strength निकाल लेंगे, तो हमें पता चल जाएगा कि bolt यहाँ पर ये हमारा काम करेगा कि नहीं, जिससे कि bolt टूटेगा नहीं, सही bolt का हम लोग सिलेक्शन कर पाएंगे। क्योंकि देखा होगा आपने अक्सर कि हम लोग bolt लगाते हैं और वो टूट जाता है, तो वहाँ पर यही हमको देखना होता है उसकी ultimate strength को और yield strength को। अगर आपने सही bolt का चुनाव किया इसको देखते हुए तो फिर आपका bolt टूटेगा नहीं। तो उम्मीद करता हूँ कि आज का ये वीडियो आप लोगों को पसंद आएगा। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस कर दें, जिससे कि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें तो आपको उसका नोटिफिकेशन प्राप्त हो जाए। तो फिर मिलते हैं इसी तरीके के नए इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।